आइरस को लेकर C.M. गेलोथ गंभिर हैं, C.M. गेलोथ ने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिये, क्रोणा को नियंतित करने में सफलता के लिए काम करना जारी रखें, स्थिति को नियंतित करने के लिए जैपूर, जोदपूर, बिकानेर, चुरु, जुनजुरु, वास वाड़ा अन्य जिलो में भिलवाड़ा मॉडल लागू करने की भी उन्होंने निर्देश दिये हैं तो राजिस्तान में कोरोना वाइरस का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है और पाउजिटिव मरीजों की संख्या पहुंच चुकी है 500 के पार प्रदेश के 24 जिलो में फिला कोरोना का संक्रमन और प्रदेश में अब तक 57 नए मामले सामने आ चुके हैं और इनकी संख्या बढ़कर हो चुकी है पांसो के पार पांसवाड़ा में बारा जेसलमेर में आठ चालावाड़ा में तीन अलबर कोटा भरतपूर में एक एक कोरोना पॉजिटिव सामने आये हैं लिमारे समो अदरता लोकेश ओला इस वक्त तो फॉन लाइन पर जूर चुके हैं लोकेश बात बार बार हम यही कर रहे हैं कि लगाता ग्राफ बढ़ता जा रहा है और 24 जिलो में ये कोरोना का संक्रमन फेल चुका है फिलाल क्या ताजा अपडेट है आपके पास बिल्कुल देखें लगातार कोरोना का जो ग्राफ है वो परदेश में बढ़ता जा रहा है आज परदेश में दो बजे तक का जो डाटा समया आया उसमें सतावन कोरोना के पोजिटिव वो नहीं सामने आया हैं अब पान सो बीस कोड़ ना को सामने आ चुके हैं वहीं जेपुर में पंद्राज में पोजिटिव मिलने के बाद में संसनी फिर्स पर फाल गही है कि जो कोरोना की जो पंद्रन है को जो मरीज सामने आए हैं वो जेपुर के परकोटे चेतर में जहां सेंप्ल लिए गए वहीं से वो सामने आए हैं क्योंकि जो चिंटा गविशे हो लगातार परदेश के लिए बढ़ता जा रहा है तो कि संकर्मन को रोका जाए इसी तरह बाद कर दो जेपुर में अब तक 113 कोर्णा पोजिटिव अमरीज सामने आचुके हैं वहीं जो जो पर 42 कोरोना की पॉजिटिव मरीज सामने आ चुके हैं जो चिंटा-गविशे बनता जा रहा है जी चलिए इस तमाम जानकारी के लिए शुग्रिया लोकेश आपका, तमारे समधता लोकेश होला यह में ताज़ा अपडेट दे रहे थे कि सिकिस्सा इभाग, मुस्ते थे, आखने हाला कि बढ़ते जा रहे हैं, सरकार की जिंदा बढ़ रही है, लेकिन सरकार तमाम प्रयास कर रही है, चलिए समया पर एक ब्रेक का है, कुछ और खबरों के साथ फोरण हासर होते हैं